हेलो नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? तो आज जो मॉर्निंग में आपका पेपर हुआ है एएनएम का, उसमें देखो क्या क्या आया है। सबसे पहले इंग्लिश में बता देता हूँ। जैसा कि मैंने आपको पिछले दो तीन दिनों में जो चैप्टर्स पढ़ाए थे, एक तो वॉइस आया है, ठीक है, इसके बाद में एक आपका नरेशन आया है और एक आपका कॉमन एरर आया है जो मैंने आपको सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट टेंस के अंदर कॉमन एरर बताए थे, है ना, एक वो पूछे गए हैं और एक आपका जो है वन वर्ड सब्सटीट्यूशन आया है। तो आप आगे जो पेपर देने वाले हैं उसमें भी यही चीज़ें आएगी। तो वॉइस, नरेशन और वन वर्ड सब्सटीट्यूशन और टेंस और सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट, ये पांच चैप्टर अच्छे से करके चले जाना, ठीक है। इसके बाद जो करंट अफेयर्स है, जीके है, उसमें पिछले तीन महीने का करंट अफेयर्स पूछा जा रहा है, तो आप एक वो तैयार कर लेना, ठीक है। बायोलॉजी, नॉर्मल बायोलॉजी जो आप पढ़ते हैं वो आई है, है ना। इसके अलावा जो है पुष्पी विभाजन करके दूसरे में, है ना, केमिस्ट्री का आपको मनीष सर एक बार बता देंगे, केमिस्ट्री, फिजिक्स और इसमें क्या क्या चीज़ें आई है। तो अभी एक और वीडियो बनाएंगे या फिर अभी बता ही देंगे आपको, इसी वीडियो में बता देंगे कि क्या क्या चीज़ें आई है। तो अभी आपको मैं इंग्लिश का बता देता हूँ, क्योंकि इंग्लिश भी देखो बीस नंबर की आ रही है, ठीक है। हाईएस्ट नंबर जो है आज रहे हैं वो 55 के अप्रोक्स हैं, थोड़े और बढ़ भी सकते हैं, अभी जो फ़ोन आया है उस बेस पे बता रहे हैं, ठीक है। और जो जो आपने पढ़ा था अपनी क्लासेस से, है ना, अभी कल ही मैंने वॉइस पढ़ाया और कल ही आज कल शाम को मैंने नरेशन पढ़ाया, तो यहाँ से और वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन से, इसके अलावा टेंस और सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट, ये वाले चैप्टर भी आप अच्छे से कर लेना, क्योंकि यहाँ से आ रहे हैं कॉमन एरर। ये तो हो गया इंग्लिश का। और करंट अफेयर्स आपका पूछा जा रहा है पिछले तीन महीने का, ये आपने पढ़ ही लिया होगा वैसे भी, है ना। अब आपका जो सब्जेक्ट आता है बायोलॉजी, उसमें नॉर्मल है। फिजिक्स केमिस्ट्री का अभी आपको सर बता देंगे कैसे पढ़ना है, क्या पढ़ना है, वो अभी आपको बता देंगे, ठीक है। चलो, हाँ, वॉइस नरेशन की मैंने आपको ट्रिक बताई थी, एक बार और शॉर्ट में बता देता हूँ कि देखो वॉइस नरेशन में फ़र्क क्या होता है। जैसे कि is am are I N G, ये टेंस की फॉर्म होती है, है ना। इसका वॉइस अगर बनाना है तो इसमें चेंज नहीं होता है, है ना, इसमें सेम रहता है इज एम आर, और ये आई एन जी होता है तो बीइंग बना के थर्ड फॉर्म करते हैं। ये तो बन गया वॉइस आपका। और नरेशन में इसमें इज एम आर की जगह कर देते हैं वॉज वर, और साथ में ये आई एन जी का आई एन जी रहता है। ये दोनों में डिफरेंस होता है, इसको ध्यान रखना। ये ट्रिक से बहुत सारे क्वेश्चन बन गए आज, जैसे कि हैज़ have third form, has have और साथ में थर्ड फॉर्म। अब अगर इसका वॉइस बनाना है तो वॉइस में ये कॉपी हो जाता है हैज़ और हैव, और उसके बाद में यहाँ थर्ड फॉर्म है इसलिए बीन आ जाता है और थर्ड फॉर्म हो जाता है। लेकिन अगर आप नरेशन बनाएंगे इसका तो ये हैज़ हैव का हेड हो जाता है और थर्ड फॉर्म हो जाता है। मतलब ये जो चेंज होता है ना टेंस में, ये नरेशन में होता है, वॉइस में चेंज नहीं होता है। वॉइस में हेल्पिंग वर्ब सेम रहती है। और फर्स्ट फॉर्म होता है ना वॉइस में, तो फर्स्ट फॉर्म का बी बना देते हैं, और अगर आई एन जी होता है तो इसका बीइंग बना देते हैं, और अगर थर्ड फॉर्म होता है तो इसका बीन बना देते हैं। ये जो अगला पेपर देने जा रहे हैं वो ये देख लेना, इससे काम हो जाएगा आपका, ठीक है। चलो, तो अभी आपको आगे का बता रहे हैं वो देख लो। और पुराने वीडियो जो कल परसों मैंने वॉइस नरेशन की बहुत शॉर्ट ट्रिक बता रखी है वो एक बार जाके देख लेना, आपका काम हो जाएगा, क्योंकि आगे के पेपर, पेपर भी वैसे ही बनेंगे। ठीक है, चलो अभी आपको आगे का बता देते हैं। ऐसे लगा ले डायरेक्ट।
चलिए नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। और आप सभी के लिए आज मैं आपको बता देता हूं कि आज का जो पेपर है, आज के पेपर में जो हाईएस्ट है पचपन नंबर हाईएस्ट हैं। कितने? पचपन नंबर हैं। और अपने यहाँ से जिन्होंने स्टूडेंट ने तैयारी की थी उनके पैंतालीस और पचास नंबर तक आए हैं। ठीक है, आज क्या क्या पूछा हुआ था? आज जो है वो जीके में उन्होंने करंट अफेयर्स पूछ लिया था। क्या पूछा था? करंट अफेयर्स ज़्यादा पूछा था। मैंने कहा था ना आपको, बहुत सारे बच्चे कह रहे थे कि सर करंट अफेयर्स क्यों पढ़ा रहे हो, करंट अफेयर्स तो हमारे सिलेबस में है ही नहीं। और मैंने कहा था कि करंट अफेयर्स आएगा। करंट अफेयर्स अभी छः महीने जो भी घटना हुई है उसके ऊपर ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। और ये बात मैंने पहले भी की थी कि करंट अफेयर्स आपको ज़्यादा पढ़ना है, तो आप सब बोलते थे कि सर करंट अफेयर्स तो आएगा ही नहीं, आएगा ही नहीं, सिलेबस में लिखा ही हुआ ही नहीं है। तो करंट अफेयर्स से क्वेश्चन पूछे थे पहला तो ये, तो आपको अब करंट अफेयर्स ज़्यादा पढ़ना है। आज मैं आपको एक साल का पूरा करंट अफेयर्स वैसे ही रोज़ पढ़ा रहा हूँ, एक बार और रिविजन करवा दूंगा। तो इस जीके में जो आया था वो करंट अफेयर्स आया था। दूसरा आपको जो मैंने बायोलॉजी के जो चैप्टर वाइज क्वेश्चन करवाए थे उसमें से तीन चैप्टर के आए थे। कौन कौन से आए थे? एक तो जनन से आया था क्वेश्चन, एक मानव स्वास्थ्य से आया था, एक पुष्पी पादप से आया था। ये तीन चैप्टर से आपके, हाँ वो थंबनेल लगा देना, ये तीन चैप्टर से आपका बायोलॉजी में पूछा हुआ था। अभी तो फ़ोन पे फ़ोन आ रहे हैं। इसके बाद केमिस्ट्री में आया था, संघनन का क्वेश्चन आया था, संघनन से क्वेश्चन पूछे हुए थे। और रासायनिक नाम पूछा हुआ था, रासायनिक नाम, ठीक है, संघनन और रासायनिक नाम से पूछे हुए थे। फिजिक्स में सवाल कुछ भी नहीं आया था, फिजिक्स में एक भी सवाल नहीं आया था भाई इस शिफ्ट में। सब कुछ नॉर्मल क्वेश्चन पूछे थे, थोड़ा घुमा के पूछा था। नॉर्मल क्वेश्चन है पर थोड़ा सा घुमावदार क्वेश्चन पूछे थे, ठीक है। तो ये मैंने आपको अभी पढ़ाया था जो पाँच सौ क्वेश्चन में, उनमें से भी बहुत सारे क्वेश्चन आए, जो प्रैक्टिस सेट में से भी आए थे, है ना, जो हम पढ़ रहे हैं उसमें से भी क्वेश्चन आए थे। करंट अफेयर्स ज़्यादा आया था, संगणन आया था, रासायनिक आया था, और श्याम सर ने वॉइस, टेंस, नरेशन और वन वर्ड थे, वहाँ से क्वेश्चन आए थे, ठीक है। तो आपको क्या क्या पढ़ना है अब ध्यान रख लेना है। मैंने, मैं एक बार आपको करंट अफेयर्स, अब हम जो क्लास लेंगे करंट अफेयर्स के क्लास लेंगे ज़्यादा, इसमें आपको एक हज़ार क्वेश्चन मैंने पहले ही कहा था, उसमें से पाँच सौ क्वेश्चन तो मैंने आपको करवा दिए थे, उसमें से बहुत सारे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे हुए थे। बहुत बच्चे पढ़ते ही थे करंट अफेयर्स, तो करंट अफेयर्स से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछे इस बार। अब कल अभी शाम वाली शिफ्ट में कहाँ से पेपर पूछेगा देखते हैं, ठीक है। तो ये आज का आपका क्वेश्चन बताया है, जिन्होंने भी, जिनका एग्जाम शाम को हो जरूर बताएं, और कोई भी समस्या आ रही हो तो इस नंबर पर व्हाट्सअप जरूर कर दीजिएगा, nine seven five three seven four double nine eight six. मैंने आपको जो भी क्वेश्चन दिए हैं वो एक बार ज़रूर पढ़ के चले जाना, जो प्रैक्टिस सेट लिए हैं वो भी एक बार ज़रूर पढ़ लेना, कहीं से भी कुछ भी आ सकता है, ठीक है। करंट अफेयर्स के भी क्वेश्चन दिए थे, वहीं से भी क्वेश्चन आए थे, और इन तीन चैप्टर में से इस बार क्वेश्चन आए थे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। आपको जैसा ही जो भी पेपर आएगा आपको तुरंत खबर मिलती रहेगी, ठीक है। तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। अभी हम एक बजे मिलेंगे नई क्लास में। चलिए, ये तीन चैप्टर से आया था और करंट अफेयर से आया था, ये आया था, और, अ, फिजिक्स में सवाल नहीं आए थे, ठीक है। और इंग्लिश में आया था टेंस, वॉइस, नरेशन और वन वर्ड आए थे, ठीक है। चलिए, और जो अपने यहाँ से स्टूडेंट थे उनका हाईएस्ट है पचास और पैंतालीस, इससे और ऊपर अभी तो पाँच जनों के फ़ोन आए खाली, अभी तो बहुत सारे के बाकी है। तो उन्होंने ये बताया है और वो बहुत खुश भी थे बहुत सारे, ठीक है। तो पचास और पैंतालीस अपने यहाँ से ला, लास्ट हाईएस्ट हैं, और वो, वो जो कॉलेज था उसमें हाईएस्ट गया था फिफ्टी फोर नंबर। तो अब पेपर कैसा बनेगा तब पता चलेगा कैसा क्या रहेगा, ठीक है। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। मिलते हैं अभी एक बजे।